दोस्तों, हमारी नौसेना को अब एक ऐसा हथियार मिलने जा रहा है जो 150 किलोमीटर दूर ही दुश्मन देश की पनडुब्बी को पलक झपकते ही समुद्र में दफन कर देगा। दरअसल हमारी नौसेना साल 2020 से ही एक ऐसा हथियार लेना चाहती थी जो दुश्मन देशों की पनडुब्बियों को हमारे कोस्टल एरिया के पास आने से पहले ही तबाह कर दे। और अब ऐसे ही सिस्टम को लेने की हमारी नौसेना ने पूरी तैयारी कर ली है। इस सिस्टम का नाम एसबीजीआर होगा, यानी कि शोर बेस्ड रॉकेट सिस्टम। और अब इस एसबीजीआर को एक्वायर करने के लिए हमारी नौसेना को अप्रूवल जल्द ही मिलने जा रहा है। और ये कोई आम रॉकेट नहीं होने वाला है, बल्कि ये एक गाइडेड रॉकेट होने वाला है, जिसका फायदा हमको ऐसे मिलेगा अगर दुश्मन देशों की तरफ से अपनी पनडुब्बी की लोकेशन को बदल दिया जाता है तो उस कंडीशन में ये रॉकेट दुश्मन देश की पनडुब्बी का पीछा कर कर उस पनडुब्बी को तबाह कर देगा। और इस SBGR रॉकेट की रेंज 150 किलोमीटर होने वाली है। इस रॉकेट के अंदर सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसकी वजह से इस रॉकेट की सेल लाइफ 15 साल तक की होगी। इस रॉकेट को स्पेशली भारी तबाही मचाने के लिए बनाया जा रहा है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जिस दौरान इस रॉकेट को फायर किया जाएगा, जब से लेकर टारगेट को हिट करने तक इस रॉकेट की स्पीड बिल्कुल सेम बनी रहेगी, जिसकी वजह से इस रॉकेट को पकड़ पाना लगभग नामुमकिन होगा, क्योंकि जितने भी अधिकतर रॉकेट बनाए जाते हैं तो टारगेट को हिट करने से पहले अपनी स्पीड को कम कर देते हैं, लेकिन हमारे SBGR में ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। हमारे इस SBGR की स्पीड 3 मैक होगी, यानी कि हमारा ये रॉकेट दुश्मन देश पर 3 मैक की रफ्तार से हमला कर सकेगा। और आप सभी ये बात भी जानते ही होंगे कि हमारी ब्रह्मोस मिसाइल में भी यही कैपेबिलिटी मौजूद है। हमारी ब्रह्मोस मिसाइल को जिस दौरान फायर किया जाता है, जब से लेकर टारगेट को हिट करने तक ब्रह्मोस मिसाइल भी अपनी सेम स्पीड को बनाए रखती है, जिस वजह से आज ब्रह्मोस मिसाइल दुनिया की सबसे फास्टेस्ट क्रूज मिसाइल बनी हुई है। इस रॉकेट लॉन्चर की एक खास बात यह भी होने वाली है कि इस रॉकेट लॉन्चर को 360 डिग्री रोटेशन कराया जा सकता है, जिसकी वजह से ये रॉकेट दुश्मन देश की पनडुब्बी को किसी भी कोने से मार गिराने में सक्षम होगा। इस एक रॉकेट लॉन्चर में 12 रॉकेट लगे होंगे और इन रॉकेट का सक्सेस रेट 90% होगा। और इस रॉकेट लॉन्चर के आ जाने से हमारी नौसेना में एक और डिफेंसिव लेयर तैनात हो जाएगी। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी नौसेना के पास इस तरीके के कितने रॉकेट लॉन्चर मौजूद होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.